मुख्यमंत्री निटीश कुमार ने किया एलान हमे राश्च्रपती चुनाव लड़ने की कोई एक्षा नहीं मुख्यमंत्री निटीश कुमार ने किया एलान जब से राश्च्रपती चुनाव की तारीकों का एलान हुआ था धारजुलाई को सुलहवे राश्च्रपती का जुनाव होने वाला है और ऐसे में मुख्यमंत्री निटीश कुमार के नाम की चर्चा बेहत तेश थी सिर्फ सत्ता पक्षी नहीं विपक्ष के नेता भी मुख्यमंत्री निटीश कुमार को समर्थन देने की बात लगतार कर रहे थे और सिर्फ समर्थनी नहीं वो यहाँ तक कह रहे थे कि यादी पिहार के मुख्यमंत्री निटीश कुमार देश के राश्च्रपती बनते हैं तो इससे बड़ा गर्व पिहार बास्यों के लिए और कुछ नहीं हो सकता है येक गौर्वानवित पल होगा और इसको लेकर विपक्ष भी समर्थन करेगी मुख्यमंत्री निटीश कुमार राश्च्रपती के पद के लिए योग्य वो मिद्वार साबित होंगे लेकिन सिमर्थीश कुमार ने साफ कर दिया है कि वो नहीं लेंगे राश्च्रपती चुनाव उन्हें कोई एक्षा नहीं है इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे है वो कि मुद्वे निटीश कुमार ने किया एलान नहीं लड़ेंगे राश्च्रपती चुनाव हमें शमा करें इसमें कोई दिल्चस्पी नहीं है निटीश कुमार ने साफ किया है तो जो सियासी बयान बाजी और अचकले लगाए जा रही थी वो अब थमे दी और थम चुकी है क्योंकि मुद्वे निटीश कुमार ने तमाम सवालों पर जवाब दे दिया है दो टुक जवाब नहीं है हमें कोई दिल्चस्पी हमें माफ करें इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे है इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे है सियामतीश कुमार ने किया क्लियर नहीं बनेंगे राश्चुपती के हमत्वार कि तो होगा तभी न सामने आएगा अभी तो किसी चीज़ के बारे में कोई बात आई नहीं है कि कौन कंडिडेट होंगे किस तरफ से कौन कंडिडेट हों कोई बात तो भी आई नहीं है तो बड़ी खबर हम आपको बता रहे राष्ट्र पदी चुराव कोब नहीं बनेंगे